कि अधियों सेधेंग मेरे असे मेरा में नहां व्लॉग को और तो किए être गुले इए मैं 23rd देखिए क्या बढ़िया बढ़िया मज़ा आरहा है बहुत आज हम लोग पूरा यह शो देखेंगे आज न्यू यर पे यही सेलिब्रेट करने जा रहे हैं और दिया ने जो कल मुझे बहुत अच्छा गिफ्ट दिया थे बहुत ही शांदार तो गाइस दिया ने मुझे कल बारा बजे विश्किया और यह वाले यह रिंग्स दिया थे जिसको मैंने कल पहना था उसके साथ साथ दिया ने मुझे बहुत सुन्दर चेन दी थी रेखिए कि इती प्यारी इसमें गिटार बना हुआ है क्योंकि गिटार दिया को बहुत पसंद देती लिए यह वाली चे सबस्क्राइब मेरी नहीं है मेरे को दिये थी यह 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 बमंखे लिए स्धी प्यारे लग रहे हैं उसके बाद दिया ने मुझे एक यह वाला बैल bow search जो सबसे बेस्ट चीज थी जो मुझे सबसे लगी तिया की वो है यह कार्ड और इसको मैं लाइफ टाइम समझाल के रखने वाली क्योंकि तिया मुझे आप मेरे एक बच्पन का सम्हाल के नहीं रख्यों तो मुझे ऐसा कुछ लगता नहीं था तो मैं नहीं थमाल दीते इसके वीडियो मैंने बहुत सम्हाल के रख्यों हुए अपने लैप तो मैं हमेशा देखती रहती हूँ लेकिन जो सबसे बैस अब तक का लगा है वो यह कार्ड लगा जो उसने बनाया था देखे कितना सुंद अब देखे कि अबनाया रहती है वेट्धा अबनाया यह मत पांड लॉग अफैसली अफैसली लॉगा था सब्सक्राइब लॉगरर खार्यों है ब्लॉगर यह जीज मज हूँ अच्छी लगी बहुत अच्छी लगी है उल्सा है जो बहुत बल्लंकेट अगी नुएल तरही इसको ना एक बाज ने खा लिया है यहां पर साइड में बैठा हुआ था यहां पर साहिड में बाज बाज ने इसको मार के नीचे किरा दिया था कि मैंने अपने केश्कों में मिलता यह थोड़ा सा बाहर का माहल मिलता रहें घर के अंदर उसी-फिर से विचारे परिषान हो जाते मैं हमेशा अपने घर में भी इनको ऐसे ही ओपिन छोड़ देती हैं लोग अगर इन लोगों को खाना खाना होता तो ये अपने केस में जाते हैं दर्वाई ये पूरे दिन खेलते रहते हैं तो क्या हुआ कि मैंने केस को बाहा निकाला था.. मान में पर 18 December 12 बबूत लेट, तुम से टाई तो मैंने इनको बाहा निकाल दिया था.. बाज इन लोगों के उपर पहले थे ही बहुत बार अटेक कर चुकी थी.. पाज ने उनके ऊपर अटेक कर दिया था, यह दो तीन बार बाज मैंने देखा था, कि बहुत सारी आने लगी है मेरे गर पे और एक दो बार उन्होंने अटेक किया, तो मैंने देख लिए क्योंकि यह जो बच्छा है यह आप इसको देखा है, यह बहुत जादा चीची चीच तो मुझे पता चल जाता है कि कुछ प्रॉब्लम है तो एक बार सुबह सुबह बाज आई थी इनके पिंजड़े पे चड़ गई तो यह बहुत तेज चिल लाने लगा मैं जली से गई मैंने क्या हुआ देखा तो बाज इनके पिंजड़े पे बैठे हुई थी फिर एक बार और हुआ था मैं बाहर सो रही थी धूप में अपना केज वही रख लिया था कि यह लोग खाते रहे धूप इन लोगों को लगती रहे तो बाज उस टाइम पी उस टाइम तो कम से कम मेरे घर में 15-20 बाज आ गई तो मुझे पता नहीं मैं वहीं सो रही हूँ फिर यही चिल तो मैंने का यह क्यों चिल आ रहा है तो क्योंकि मैं ब्लैंके टोड़के सो रही थूं यह बाजू में भाजू संब आखे हुए थे सब तो मैंने थीका बाज एक नहीं कम से कम 10-12 बाजू बाजू बाज जो होती है यह तनी क्लैवर होती है फ्रेंड़ इतनी जादा तो खाने के लिए नहीं आ सकती क्योंकि इतने दिन से बजी समारे घर में रह रहे हैं मैं तो इनको पाट पाट चछी घंटे के लिए बाहर बिठा के रखती हूं गर्मी और मैं भी सर्दी में भी हर टाइम लोगों को बाहर बिठा के रख देती हूं और बाज ऐसी कभी आई नहीं है हमारे घर पे तो मैंने का कि ऐसी कुछ खाने के लिए आ गई होंगी और मुझे नहीं पता था कि क्योंकि उस टाइम जब मैंने देख नहीं पाया था बस बात चड़ी हुई थी और वो तुरन तोड़ गई जैसी मैं गई और उस दिन मैंने देखा कि यह छोटी-छ बच्चे बैठे हुए थे और बाज इतनी श्यानी थी इतनी श्यानी थी वो कि वो बाज जो होती वो एकदम पिंजडे पे नहीं चड़ती है नहीं तो बच्चे अपने आप चिला आना शुरू कर देंगे वो पिंजडे से दूर बैट जाती है और वो वेट करती है कि कब पिंजडे के पास में आएगा और वो अटेक करेगा और वाइटू और यह दुफैर का टाइम था दोड़ा ही बज़े का टाइम था यह लोग आराम से सो गए होंगे क्योंकि मैंने नहलाया भी था थोड़ी देर पहले तो मैंने इनको धूप में विठाया था उसके बाद पिर यह लोग आराम से जाके सो जाते फिर क्या हुआ जैसे ही बाजने अटेक किया यह पांचों के पांचों तो एक मटकी है मटकी के उपर चड़ गए और वो वाइटू था वहां पर बुलकुल पास में जाके सो रहा होगा तो उसने एकदम गर्दन पे अटेक किया कि बाज ने उसको वाइटू को एकदम खायल कर दिया वुलकुल ऐसी पड़ी थी लस्त पड़ी थी खूनी खून निकल ला था मैंने कपड़े सोर से उठाया उसको प्यार किया और फिर देखा तो उसको गर्दन पे बहुत जादा कटा हुआ था उसका गर्दन पे बहुत मैं तो अभी आनी पाऊंगा आपसे बात नहीं कर पाऊंगा इसको देख नहीं पाऊंगा आप ऐसा करिए बीटा दिन लगा के पट्टी पैंडेज लगा दिया लेकिन अक्चुली क्या था कि कहते हैं कि बाज जो होती सांप बगेर भी घाती है तो मुझे ऐसा लगा कि उस इसको काट लिया था बीटा दिन लगाने से भी ज्यादा कोई फाइदा नहीं हुआ बहुत देर तक विचारी सर्वाइब करती रही एक दो घंटे तक उसके बाद उसकी मित्ती हो गई और मुझे इतना ज्यादा दुख लगा सीरियसली वह अपनी आखों से जो मुझे देख रही थी ना उसकी आप को से आंसो भी निकल रहे थी और मतलब इतना सेफ जब तक हमेरी हमक्रवादों थी तो ब्ल् Reid को हुआए पर मैंने उसको थोड़ा सा लोग कर लिटा तयु अग्ल्या था यू फिर अधिर मैं तो था I ले को फिर दिम एक्वाइभी और को से इनको देख रही थी कि वह जिन्दा है या नहीं है थोड़ी देर तक शर्वाइब किया उसने लड़ा थोड़ा सा पंक फैलाने की भी कोशिस कर रही थी लेकिन थोड़ी देर बाद उसकी मिश्ची हो गई और मुझे बहुत बुरा लगा तब से मैं अपने इन बच्चों का मैं इनको भ़ग्वान से चाओंगी बहुत लें मेरे सारे ना शुम्ति लें इनको प्राफ्लमी पनाणी चिला ज़मी आजा इसको भूक लग रही है तो यह चिलाना शुरू कर देता है है ना है ना है ना मिरा बच्चा चिलाता है सबसे प्यारा बच्चा है ममा का है ना है ना है ना प्यारा बच्चा है बहुत प्यारा बच्चा है बाइटू को भी बचाने में और सबको बचाने में इसी ने help करी थी नहीं तो बाइटू के साथ था वो बात जाने किसके को घायर कर देती मुझे पता भी नहीं जलता भगवान उसकी आत्मा को शांती दे मैं बस यही चाहती हूँ थैंक्यू धन्यबाद अगर आप लोग को कोई यह वीडियो अच्छा लगा हो और मेरी बाते अच्छी लगए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक शियर और कमेंट्स जरू करें थैंक्यू